ये चुनाव कोई मामुली चुनाव नहीं है अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाव बीजेपी जीते और उसके बाद सम्विधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है मैंने जाती चंगर्णा की बात की किसानों के MSP की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका सम्विधान हमारा सम्विधान खतम हो जाएगा जिस दिन सम्विधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है हिंदुस्तान को बचाने का सम्विधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाव है ये बात आप याद रखिए क्योंकि अगर ये चुनाव जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे हैं कल में से व्यक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है ये सचाई है एलेक्शन कमिस्टन के लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नए चुनाओ से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसी लिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बैठाए आप जुडिशिरी पे दबाब डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो सम्विधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेनों मैं सच बोलता हूं और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद सम्विधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने कहा याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है सम्विधान की रक्षवाला चुनाओ है